दोस्तों, Chandrayaan 3 mission कैसा रहा ये जानने से पहले Chandrayaan 1 और Chandrayaan 2 मिशन के बारे में जान लेते हैं। इन दोनों मिशन का क्या हुआ। दोस्तों, Chandrayaan 1 भारत का पहला चंद्रयान मिशन था। इसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा लॉन्च किया गया था। यह मिशन 22 अक्टूबर 2008 को हरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया था। Chandrayaan 1 का लक्ष्य चंद्रमा की सतह और उसके वातावरण का अध्ययन करना था। Chandrayaan 1 में एक आर्बिटर, एक लैंडर और एक प्रभावक शामिल था। दोस्तों, आर्बिटर चंद्रमा की सतह का फोटो लेता था और चंद्रमा के वातावरण का अध्ययन करता था। लैंडर चंद्रमा की सतह पर उतरता था और चंद्रमा के चंद्रमा की सतह का नमूना एकत्र करता था। Chandrayaan 1 में लगे प्रभावक चंद्रमा की सतह पर टकराता था और चंद्रमा के वातावरण में धूल और गैस को उत्तेजित करता था ताकि पता चल सके कि वातावरण कैसा है। यहीं इसकी लागत की बात करें तो 386 करोड़ रुपए की लागत से चंद्रयान मिशन को अंजाम दिया गया। दोस्तों, Chandrayaan 1 मिशन ने चंद्रमा के बारे में कई महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त की। Chandrayaan 1 ने चंद्रमा पर पानी के अणुओं की खोज की। Chandrayaan 1 ने चंद्रमा के वातावरण का भी अध्ययन किया और पाया कि चंद्रमा का वातावरण बहुत ही पतला है। Chandrayaan 1 ने चंद्रमा की सतह पर कई चट्टानों और खड्डों की भी खोज किया। Chandrayaan 1 मिशन भारत के लिए एक महत्वपूर्ण उपलब्धि थी। यह मिशन भारत को चंद्रमा पर उतरने वाला पहला एशियाई देश बना दिया था। इस मिशन ने चंद्रमा के बारे में कई महत्वपूर्ण जानकारियां प्राप्त की और चंद्रमा पर मानव मिशन के लिए तैयारियां की मदद की। Chandrayaan 1 मिशन 29 अगस्त 2009 को समाप्त हो गया, जब आर्बिटर के साथ संचार टूट गया। संचार टूटने के कारण अभी तक स्पष्ट नहीं है। चलिए दोस्तों, इसी के साथ Chandrayaan 2 मिशन के स्टोरी में देखते हैं Chandrayaan 2 मिशन कैसा था और क्या हुआ।
22 जुलाई 2019 भारत के लिए एक ऐसा खुशी का दिन जो हर भारतीय होने का गर्व से सीना चौड़ा कर दे।
22 जुलाई 2019 को भारत ने दूसरा चंद्र मिशन चंद्रमा पर भेजता है, जिसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा लॉन्च किया जाता है। दोस्तों, यह वही जगह है जहां से Chandrayaan 1 को लॉन्च किया गया था। Chandrayaan 2 का लक्ष्य चंद्रमा की दक्षिणी ध्रुव पर उतरना और चंद्रमा के बारे में अधिक से अधिक जानकारियां प्राप्त करना है। दोस्तों, Chandrayaan 2 में एक लैंडर, एक रोवर और एक प्रोपेल्शन मॉड्यूल शामिल है। लैंडर का नाम विक्रम, रोवर का नाम प्रज्ञान और प्रोपेल्शन मॉड्यूल का नाम Chandrayaan 2 है। विक्रम लैंडर चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरेगा, प्रज्ञान रोवर चंद्रमा की सतह पर चलेगा। प्रज्ञान रोवर चंद्र की सतह से नमूने एकत्र करेगा और उसका विश्लेषण करेगा। सब कुछ पहले से तय था। Chandrayaan 2 मिशन भारत के लिए एक महत्वपूर्ण उपलब्धि था। यह मिशन भारत को चंद्रमा पर उतरने वाला दूसरा देश बना देगा। Chandrayaan 2 के माध्यम से भारत चंद्रमा पर मानव मिशन के लिए तैयारी कर सकता है। दोस्तों, Chandrayaan 2 मिशन 7 सितंबर 2019 को विफल हो गया, जब विक्रम लैंडर चंद्रमा की सतह पर उतरते समय दुर्घटनाग्रस्त हो गया। दुर्घटना का कारण अभी भी स्पष्ट नहीं है। वैज्ञानिकों द्वारा बताया जा रहा है लैंडर के सॉफ्टवेयर में खराबी होने के कारण ऐसा हुआ। दोस्तों, Chandrayaan 2 की कुल लागत 978 करोड़ था।
दोस्तों, इसी के साथ आगे देखते हैं जो अभी हाल ही में Chandrayaan 3 को लॉन्च किया गया है। यह भारत का तीसरा चंद्रयान मिशन है जिसे भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो द्वारा लॉन्च किया गया। यह 14 जुलाई 2023 को श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से लॉन्च किया गया है। Chandrayaan 3 का लक्ष्य चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर उतरना और चंद्रमा के बारे में अधिक से अधिक जानकारियां प्राप्त करना है। दोस्तों, अगर ये मिशन सक्सेस होता है तो भारत दुनिया का चौथा देश बन जाएगा जो चंद्रमा पर अपना चंद्रयान सफल कराए। तो चलिए दोस्तों, Chandrayaan 3 को चंद्रमा पर उतरने के बाद आपको बताते हैं Chandrayaan 3 mission कैसा रहा। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक कर दें। Thank you.